मैं आपको पांचों महा उपाय शिवजी से जुड़े हुए ही बताऊंगी। तो चलिए पहले महा उपाय की ओर बढ़ते हैं। क्या आमदनी नहीं बढ़ रही है? सावन के महीने में किसी भी दिन घर में पारद शिवलिंग की स्थापना करें, उसके बाद विधि से पूजन करें। इसके बाद मंत्र जो मैं आपको बताने जा रही हूँ उसका 108 बार जाप करें। ऐंग ह्रीम श्रीम ओम नमः शिवाय, श्रीम ह्रीम ऐंग। हर एक मंत्र के साथ बिलपत्र जो आपको लेना है वो पारद शिवलिंग पर चढ़ाना है। जैसे मंत्र जपा फिर चढ़ाया। बिलपत्र के तीनों दलों पर लाल चंदन से एक में ऐंग, एक में ह्रीं और एक में श्रीम लिखें। जो लास्ट पत्ता है, 108वां बिलपत्र है, उसको शिवलिंग पर चढ़ाने के बाद निकाल लें। उसे अपने पूजा के स्थान पर घर में जो मंदिर वगैरह जो भी है वहाँ पे रखकर डेली उसकी पूजा करें। ऐसा करने से इंसान की इनकम में ग्रोथ होती है। अब शिवजी का दूसरा महा उपाय क्या है ये भी जानिए। क्या आपको संतान नहीं हो रही है इसीलिए परेशान है? तो ये महा उपाय कीजिए। किसी भी दिन सुबह जल्दी उठकर नहाकर आपको उसके बाद भगवान शिव का पूजन करना है। इसके बाद गेहूं के आटे से 11 शिवलिंग बनाने हैं, अलग-अलग बना लीजिए। अब हर एक शिवलिंग का शिव स्तोत्र पढ़ते हुए जल अभिषेक करें। पढ़ा फिर जल अभिषेक किया। इस तरह से 11-12 जल अभिषेक जो है वो कर लेंगे। फिर उस जल का थोड़ा सा भाग प्रसाद के रूप में आप लीजिए और ये काम आपको लगातार 21 डेज तक करना है। गर्भ की रक्षा के लिए और संतान की प्राप्ति के लिए गर्भ गौरी रुद्राक्ष भी धारण कर सकते हैं। इसे किसी शुभ दिन शुभ मुहूर्त देखकर पहन सकते हैं। अब शिवजी का तीसरा महा उपाय क्या है ये जानने का वक्त आ गया है। ध्यान से सुनिए क्या है तीसरा सवाल। सवाल ये है कि क्या बीमारी ठीक होने का नाम ही नहीं ले रही है? आपको ये महा उपाय करना है। किसी मंडे को पानी में दूध और काले तिल डालकर शिवलिंग का अभिषेक करें। अभिषेक के लिए तांबे के बर्तन को छोड़कर किसी भी और धातु के बर्तन का उपयोग करें। जल अभिषेक करते समय ओम जू सह मंत्र का जाप करें। इसके बाद भगवान शिव से रोग निवारण के लिए प्रार्थना करें और हर एक सोमवार को रात में सवा नौ बजे के बाद गाय के सवा पाव कच्चे दूध से शिवलिंग का अभिषेक करने का संकल्प लें। इस उपाय से बीमारी ठीक होने में लाभ होगा। मैं आपको हमेशा कहती हूँ कि डॉक्टर की सलाह ज़रूर लीजिए, साथ में आप उपाय कर सकते हैं। इलाज सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। अब शिवजी का चौथा महा उपाय क्या है जानिए। पाप से अगर मुक्ति चाहते हैं, किसी प्रॉब्लम से मुक्ति चाहते हैं, मंडे के दिन शिवजी को तिल चढ़ाने से किसी भी नेगेटिविटी का नाश हो जाता है।
शो के अंत में आपको आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय बताती हूँ। क्या आपकी बेटी की शादी नहीं हो रही है? बहुत परेशान है। शिव जी का एक महा उपाय कीजिए। लड़की की शादी में अगर रुकावट आ रही है, फाइव नारियल लीजिए, कोकोनट लीजिए, भगवान शिव की फोटो के आगे रखकर ओम श्रीम वरप्रदाय श्रीम नमः मंत्र का पांच माला का जाप करें। सारे नारियल शिव जी के मंदिर में आप चढ़ा दीजिए।